जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी लोगों का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BANKNIFTY के बारे में और BANKNIFTY के कंपोनेंट्स के बारे में। कल हम किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स थे जिनके ऊपर BANKNIFTY ने ट्रेड किया है, आ, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्रूड ऑयल में जो ये एक भारी गिरावट हमें देखने को मिली है, इस गिरावट से हमें किस तक तरीके से BANKNifty के ऊपर फ़ायदा देखने को मिल सकता है, वो सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा और इस वीडियो का लाइक हम रखते हैं लगभग वन थाउजेंड टू थाउजेंड लाइक्स। भाई जितने आप लाइक कर दोगे उतने लाइक he मेरे को चलेंगे, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिल ही रहा है। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ अगर हम BANKNifty की यहाँ पे बात करते हैं तो एक चीज़ BANKNifty में क्लियरली दिखाई दे रही है हम लोगों को कि BANKNifty में एक आज के दिन दो बार रिजेक्शन आया है, डबल टॉप इस एरिया के आसपास बना है, ठीक है, ये क्लियरली हम लोगों को दिखाई दे रहा है। आज के पूरे दिन जैसे ही BANKNifty में एक मैसिव गैप अप हुआ और 35,500 के लेवल को BANKNifty ने ब्रेकआउट दिया, 35,500 के लेवल को ब्रेकआउट देने के बाद हमारे टारगेट्स क्या थे? पहला टारगेट अपना था 35,650, कल का जो स्विंग हाई था। 35,650 अगर टूटता तो एक बार के लिए आपको देखने को मिलता 35,800 का लेवल, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप पे हमारे क्या डिस्कशन हुआ था, टेलीग्राम ग्रुप जिन लोगों ने भी ज्वाइन नहीं किया है लिंक नीचे उन्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। For bank Nifty 35,550 and 625 important support zone, weakness would emerge only below these levels. और BANKNifty ने आज पूरे दिन कहाँ पे सपोर्ट लिया? लो आज का क्या बना है, लगभग 460 के आसपास जो स्टार्टिंग का ही लो था। सेकेंड हाफ में क्या लो बना है, 500 और 550 के आसपास से ही मार्केट हमेशा घूमता हुआ हमें दिखाई दिया है। तो इसके नीचे नहीं गया, मतलब मार्केट में कोई वीकनेस अपने को अभी के लिए दिखाई नहीं दी है। वर्ल्ड मार्केट जो nifty वाली वीडियो में था उसी के आसपास ही 300-200 पॉइंट ऊपर नैस्डैक और डाउ है, तो वहाँ से तो कोई अभी भी दिक्कत का सिनेरियो है नहीं। 2 से 3% लगभग जो है, तीन साढ़े तीन परसेंट यूरोपियन मार्केट्स और बाकी सारे मार्केट तेज हैं, तो वहाँ से भी कोई अभी दिक्कत का सिनेरियो नहीं आ रहा है। खैर तो ये अब BANKNifty की हम बात करते हैं तो इसमें एक चीज़ हमें क्लियरली दिखाई दे रही है, BANKNifty में आज थोड़ा साइडवेज ट्रेड मिला है, nifty ने उसे कवर किया, एंड में जो ब्रेकआउट nifty में हुआ उससे थोड़ी जो वीकनेस है वो कवर होती हुई हमें दिखाई दी, बट BANKNifty ने first sign of the weakness दिया। मेन रीज़न उसका था क्रूड ऑयल में जंप। इस वक्त क्रूड ऑयल अराउंड 99 डॉलर्स के आसपास है, ब्रेंट क्रूड, बट ये एक टाइम के लिए 102 103 डॉलर के आसपास चला गया था। एक रैली जो आई थी लोअर लेवल से, उसकी वजह से एक बार के लिए क्रूड जो है हमारे BANKNifty के ऊपर, स्पेशली बैंक्स के ऊपर प्रेशर आया। बट अच्छी चीज़ क्या हुई, हमारे मार्केट ओपन क्लोज होने के बाद ही हम लोगों को क्या देखने को दिखा, एक 5 मिनट टाइम फ्रेम में ब्रेंट क्रूड में हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना और उसका ब्रेकडाउन होता हुआ हमें दिखाई दिया। 98 का लो लगा, अब थोड़ा ऊपर आया है, बट 103 104 डॉलर से सब्सटैंशियली लोअर लेवल्स पे इस वक्त ब्रेंट क्रूड है। तो ये एक बड़ा पॉजिटिव है BANKNifty के लिए कल चलते हुए। अब BANKNifty का ऑप्शन चेन डेटा हम लोगों को देखना होगा और वो क्या कह रहा है उस चीज़ के ऊपर हमें फोकस करना होगा। देखिए सारी चीज़ें हम लोग डिस्कस कर पाते हैं, सारे लेवल्स डिस्कस कर पाते हैं, बट जब मार्केट इस टाइप का साइडवेज होता है, इस टाइप की वॉलेटिलिटी होती है, इसमें लोग सबसे बड़ी गलती क्या करते हैं, वो लोग मल्टीपल ट्रेड्स लेते हैं। एक बार दो बार आपके स्टॉप लॉसेस अगर हिट हो जाते हैं तो प्लीज़ एक बार के लिए मार्केट से साइड में बैठ जाया कीजिए। जब आपको पता चल रहा है मार्केट आज कोई ट्रेंड नहीं दे रहा है, मार्केट ट्रेंडलेस है, ठीक है, ट्रेंडलेस दिन है, और ज़्यादातर ट्रेंडलेस डे कब होता है, जब फर्स्ट हाँ फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स में इतना बड़ा मोमेंटम आ जाता है और उसके बाद जब दोबारा सेलिंग आने लगती है तो आपको समझ जाना चाहिए आज आपको पूरे दिन कोई बड़ा ट्रेंड नहीं मिलेगा अपार्ट फ्रॉम सेकेंड हाफ। तो ये चीज़ आप जब तक नहीं समझेंगे आप लोग गलत दिन पे ट्रेड करेंगे। As an option buyer you have to choose your days to trade. अगर आप चूज़ नहीं करोगे अपने दिनों को कि आपको किस दिन ट्रेड करना है, कितनी क्वांटिटी में करना है और किस दिन नहीं करना है और कितनी क्वांटिटी में करना है, तो वो सारी चीज़ें आपको अपने माइंड में रखनी चाहिए, सारी चीज़ें आपको समझनी चाहिए और हिस्टोरिकली चार्ट्स को देखिए, पैटर्न समझने की कोशिश कीजिए। जितनी मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ मैं कर रहा हूँ, बट जब तक आप खुद वो एफर्ट नहीं डालोगे, खुद वो चीज़ नहीं जो है उस चीज़ को नहीं देखोगे, आप लोग समझ नहीं पाओगे कि कौन से दिन अपने को ट्रेड लेना चाहिए, कौन से दिन नहीं लेना चाहिए। रोज़ ट्रेड मैं नहीं करता हूँ एज एन ऑप्शन बायर, और ना मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि रोज़ आपको ट्रेड लेना चाहिए। कुछ अच्छे सेटअप्स होते हैं, जैसे आज nifty में था तो हमने nifty में ट्रेड लिया, BANKNifty में थोड़ा एक सेलिंग का ट्रेड बना था, स्कैल्प बना था, तो वहाँ पे हमने टेलीग्राम ग्रुप पे भी मैंने आपको हेज करने के लिए दिया था। वहाँ जो ट्रेड हमारा था पैंतीस हज़ार तीन सौ का पुट दो सौ सत्तर के ऊपर ये तीन सौ तेरह, तीन सौ चौदह तक गया था। एक बार इसमें एसएल हुआ, दूसरी बार अपने को लेवल कटा, हमने दोबारा ट्रेड लिया और दोबारा से अपने को प्रॉफिट हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चली आज के दिन। अब कल के लिए क्या इंपॉर्टेंट है ना, कल के दिन BANKNifty के लिए ये वाला हाई कटना बहुत इंपॉर्टेंट है। पैंतीस हज़ार आठ सौ का हाई कटना बहुत ज़्यादा क्रिटिकल और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये नहीं कटता है तो एक डबल टॉप फॉर्मेशन यहाँ पे हो जाएगी और मार्केट फिर नीचे आने की चेष्टा करने लगेगा। ऑप्शन चेन डेटा मेरे को क्या बता रहा है, अगर मैं BANKNifty का ऑप्शन चेन डेटा आप लोगों के सामने लगाता हूँ यहाँ पे, तो इसमें एक चीज़ मेरे को दिखाई दे रही है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट सत्रह लाख का है छत्तीस हज़ार के ऊपर, ठीक है। छत्तीस हज़ार की कॉल के कॉल साइड में सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट है, लगभग हाईएस्ट सत्रह लाख का। पुट की साइड में सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट मेरे को इतना कहाँ पे दिखाई दे रहा है, पैंतीस हज़ार पे, जो डायरेक्ट यहाँ से पाँच सौ छः सौ पॉइंट नीचे है, जो कि है पंद्रह लाख का, ठीक है। Second highest open interest put की साइड में मेरे को कहाँ दिख रहा है, वो है पैंतीस हज़ार पाँच सौ पे, जो कि नौ लाख का ओपन इंटरेस्ट है। बट दिक्कत क्या आ रही है, पैंतीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर कॉल राइटर्स अभी भी हावी हैं। आज के दिन पाँच लाख के आसपास कॉल राइटर्स कटे हैं, बट अभी भी पैंतीस हज़ार पाँच सौ, छः सौ, सात सौ और आठ सौ पर भी हमें आठ लाख के आसपास, छः लाख और आठ लाख के आसपास कॉल राइटिंग दिखाई दे रही है। इसका मतलब क्या है, ऊपरी लेवल्स पे BANKNifty में कॉल राइटर्स अभी भी हावी हैं। अब ये कॉल राइटर्स कब फंसेंगे, अगर कल, कल के दिन BANKNifty पैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करता है और उसके बाद पैंतीस हज़ार नौ सौ अगर 35,800 का लेवल कल BANKNifty तोड़ता है तो आपको ट्रेड में इनिशिएट करना चाहिए 35,800 के ऊपर। उसके ऊपर आपका पहला टारगेट होगा पैंतीस नौ सौ, एक छोटा टारगेट होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा आप सामने निकल के आएगा, वो निकल के आएगा आपका छत्तीस हज़ार पचास का। छत्तीस हज़ार पचास से साठ का लेवल, छत्तीस हज़ार पचास साठ का लेवल अगर आपका टूटता है तो एक बड़ा ब्रेकआउट आएगा जो आपको मेरे हिसाब से एटलीस्ट 36,300 तक की एक रैली, 250 से 300 तक की एक रैली जो है वो कल के दिन ही दे देगा, क्योंकि इतना बड़ा ओपन इंटरेस्ट जो फंसा हुआ है अगर वो ऊपर की साइड जाता है मार्केट और ये कॉल राइटर्स ट्रैप होते हैं तो छत्तीस हज़ार तीन सौ पाँच सौ तक के लेवल्स आपको बहुत आराम से जो है वो देखने को मिल सकते हैं। ऑन the down side अगर BANKNifty में 35,500 और 450 का ये जो इंपॉर्टेंट क्रिटिकल सपोर्ट है जिसने मार्केट को आज तीन बार सपोर्ट दिया, ये सपोर्ट अगर ब्रीच होता है ना, BANKNifty में एक बड़ा फॉल देखने को मिल सकता है। पहला टारगेट इसका क्या होगा, लगभग 35,375 का। दूसरा टारगेट इसका क्या होगा, एटलीस्ट फर्स्ट सीपीआर रेंज का जो पिवट है वो होगा 35,200 का। तो ये दो बड़े टारगेट के लिए हम लोग BANKNifty को शॉर्ट कर सकते हैं 35,450 के नीचे। ये चीज़ आपको माइंड में रखनी चाहिए। अब कुछ बैंक्स के इंपॉर्टेंट लेवल्स देख लेते हैं। सबसे पहले अगर आप बात करें एक्सिस बैंक की, तो एक्सिस बैंक में क्लियर कट है सर। अगर 725 के ऊपर एक्सिस बैंक निकलता है तो एक बार के लिए 728, डाउन साइड में 717 के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करें तो साइडवेज रहता है ज़्यादातर। आज अगर सीपीआर कल के दिन अगर सीपीआर रेजिस्टेंस को तोड़ता है 1190 का तो 1212 तक के टारगेट देखने को मिल सकते हैं। डाउन साइड में अगर ग्यारह सौ सत्तावन के लेवल तोड़ता है तो एक बार के लिए 1144 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। बंधन बैंक की बात करें दो सौ इक्यानवे का ब्रेकआउट हुआ है, अगला रेजिस्टेंस इसका 297 आता है, 297 के ऊपर 302 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। फेडरल बैंक की यहाँ पे बात करें तो अगर फेडरल बैंक 9780 के ऊपर सस्टेन करता है तो अगले टारगेट हमें 100 के ऊपर जो है वो देखने को मिल सकते हैं। डाउन साइड में 9720 और 96 के सपोर्ट हमें देखने को मिलेगा। एचडीएफसी बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो अगर 1437 का लेवल टूटता है तो एक बार के लिए 1424, ऑन the upside में अगर चौदह सौ चौवन के लेवल को तोड़ता है तो एक बार के लिए चौदह सौ चौंसठ तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। आईसीआईसीआई बैंक की यहाँ पे बात करते हैं तो आईसीआईसीआई बैंक में क्लियर है सर। आईसीआईसीआई बैंक अगर डाउन साइड में 705 के नीचे जाता है तो एक बार के लिए 702 से लेकर 700 तक के लेवल्स आएंगे। ऑन the upside में 708 के ऊपर अगर जाता है तो 711 से लेकर 717 तक के लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं। इंडसइंड बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो 919 के नीचे जाता है तो 915 से 905 के लेवल, ऑन the upside में 931 पे डबल टॉप बना है, इसके ऊपर निकलता है तो 944 से 45 के लेवल्स हमें देखने को मिलेंगे। कोटक बैंक की अगर हम यहाँ पे बात करें तो सीपीआर रेजिस्टेंस लेवल है 1780 का, 1780 के ऊपर अगर कोटक बैंक निकलता है तो एक बार के लिए 1790, डाउन साइड में 1753 के नीचे अगर निकलता है तो 1740 तक के लेवल्स हमें देखने को मिलेंगे। एसबीआई की यहाँ पे बात करते हैं तो रेंज में फंसा हुआ है, क्लियर कट जैसे BANKNifty का चार्ट है वैसे ही एसबीआई का चार्ट दिखाई दे रहा है। अगर 490 के नीचे निकलता है तो एक बार के लिए 485, ऑन the upside में 494 के लेवल को अगर ब्रेकआउट देता है तो 495 से लेकर 500 तक के टारगेट्स हमें देखने को मिल सकते हैं। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।